यहां जो हम बात बता रहे हैं और जो चल रही है क्योंकि आज एनराई का दिन भी है यह जो पूरा काईक्रम चल रहा है इस पूरे के पूरे काईक्रम में अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप यह पाओगे के हम यहां आज कल गोल्डन रूल्स की बात कर रहे हैं और गोल्डन रूल्स में यानि जो सुनहरे जो नियम है उनमें जो नियम चल रहा है वो आज है पांच्वा नियम यानि कि हमारे जो नियम है वो चार पहले बताए जा चुके है और पांच्वा नियम है हमारा वो है पद, प्रतिष्टा, मंच और माला यानि कि ये जो चार चीज है ये चार चीज कभी नहीं आएंगे हमारा जो पहला गोल्डन नियम है वो है केवल समण यानि कि समण ही इसमें आएंगे जो हमारा ये संग है इसके अलावा कोई भी व्यक्ति यहां कभी न सकता है यानि सिर्फ समण की eligibility है और दूसरा golden rule से हमारा चंदा कभी नहीं यानि समण संग public से कभी भी चंदा नहीं लेगा यह पहले explain हो चुका है बताया जा चुका है इसकी वीडियो आ चुकी है तीसरा हमारा जो golden rule है सुनहरा नियम है वो है जाती अभ्यास कभी नहीं यानि समण संग में कभी भी कोई भी व्यक्ति जो संगी है वो जाती का practice नहीं करेगा जाती का अभ्यास नहीं करेगा जाती की जाती पुराने समराट संग में थी ही नहीं उस समय जाती होती नहीं थी समराट असो के समय भी कहीं जाती नहीं थी और ये जो हमारा संग जो ठूटा है चार सो पांच साल पहले उससे पहले जो जितना भी सहित है उसमें कहीं जाती नहीं है ये काल्परिक किताब जब से आई ह करेंगे जो चौथा नियम हमारा इसमें है केवल संगबाद संगबाद का मतलब है कि यहां हम व्यक्तिवाद नेताबाद प्रधानबाद या संग्ठनबाद या कोई और वाद ऐसा जो संगबाद से इतर हो या अलग हो उसको हम नहीं मानें पांचमा आज एक्ष्पेंट करें और छटा नियम है हमारा समण संग का कभी भी पंजिकर्ण नहीं होगा ना पहले कभी हुआ है और ना ही कभी होगा साथवानियम है और सब्सें राजनीति में कभी नहीं जाएगा नहीं कि राजनीति में कभी नहीं जाते हैं प्रियमरी जो उनकी एक्टिब मेंबर्सिप है उसको छोड़ कर वो जा सकते हैं पर उनकी normal membership है एजे संग के रूप में रहती है और नौ मा नियम है संग घात की बाफसी संग में कभी नहीं यानि इस संग में और पहले से जो चला संगा आ रहा है बुद्ध से पहले तक का उसमें नियम है कि जो संग घात करेगा उसकी संग में बापसी कभी नहीं होती है और दसवा नियम है कि जो नौ उपर की विरे हैं ये संग का आदार है यानि नौ नियम ये ना कभी बद्ले जाएंगे ना कभी खतम किये जाएंगे और ना कभी आमाने हो इसमें जो पांचवा नियम है कि यह बहुत इंपोर्टन नियम इस लिए है तो भी ना मगते हैं कि अगर विक्ति संग वाद के अलावा कोई प्रटिस करता है नाम तो लेता है कि हम संगी है हम संग वादी है और हम संग वाद में यकीन करते हैं और हमारा संग है और काम वो करता है जो व्यक्ति बात के हैं नेता बात के हैं परधान बात के हैं जो एक एकल बात के हैं और उनकी अभ्यास करता है तो वो संगी नहीं है जो पद होता है पद यानि पोश्ट जो पद होता है वो हम ऐसा जो लोग संग में नहीं होते हैं वो बा होता है जो सरकारी दफ्तर ने उनमें पद होता है जहां कहीं राजा या उसका प्रधान या कहीं कोई राजा का को राजा का सिस्टम है उसमें पद होता है या आप कह सकते हैं कि जहां व्यक्तिवाद होता है व्यक्ति अपने आपको ऊपर रखता है सुप्रिम होता है बड़ा पद का मतलब होता है कि आपको जो पोजिशन दी है आप से उपर कुछ लोग हो सकते हैं और आप से नीचे कुछ पद हो सकते हैं तो इसमें ऊपर नीचे सिस्टम आ जाता है यानि कुछ उपर होंगे कुछ नीचे होंगे यानि कुछ बड़े होंगे कुछ छोटे होंगे कुछ के अधिकार जादा होंगे कुछ के अधिकार कम होंगे तो छोटे बड़े का उँच नीच का जादा का और छोटे अधिकार का एक भेद आ जाता है यह भेद डिस्क्रिमिनेटर्सन पैदा करता है भेद भाव पैदा करत या, खुद के दबने का ऐसास आना सुरू हो जाता है. तो इससे equilibrium नहीं रहता है, आने कि इससे aegkta नहीं रहती,ельзя Agency. जब इससे समानता नहीं रहती एकता नहीं रहती, समता नीच करता है पद की आवशक्ता यहां कभी पहले ना संग में थी और ना ही कभी संगों के अंदर पद रहते हैं दूसरा आता है प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा का मतलब है कि संग के अंदर किसी को प्रतिष्ठापित किया यानि उसको उंचा किया या उसको नीचा किया उसका सं कोई भी अगर ऐसा इस्थान देते हैं जो साधारण संगियों से इतरहे अलग है या उसको नीचे वाला इस्थान देते हैं जो साधारण संगियों से नीचे है तो वो आपको छोटे और बड़े का भेद्ध पैदा करते हैं इसलिए संग में कोई कितना काम परे सबी व्यक्तियों की अलग अलग खार्चत होती है कोई व्यक्ति बोलने में अच्छा हो सकता है कोई यहां लोगों को जोड़ने में इसको बनाने में अच्छा हो सकता है कोई यहां जूतों को लाइन में लगाने में अच्छा हो सकता है कोई यहां गेट पर खड़े होके प्रजट रूत अफसर हो सकता है यहां किसी का कुछ भी हो सकता है जो काम वो जानता है वही काम देता है और संग उसको वही काम देता है पर काम अलग बात है काम के आधार पर छोटा बड़ा नहीं हो सकता छोटा बड़े का यहां जिक्र भी नहीं हो सकता क्योंकि अगर काम के आधार पर छोटा बड़ा हो गया या उसको यह कहने लगे कि यह तो ज्यादा बड़ा काम करता है या यह बुद्धी जीवी है ज्याद है यह मुख्खे लोगों में कजर आ जाती है फिर उसका हो जाता है और जब हो जाता है तो वहां काम नहीं होता फिर वहां लोग एक दूसरे को प्रतालित करते हैं जिसका आप सम्मान कर दोगे तो क्या इसका मद्दब बाकी लोगों का अपमान हो गया, क्योंकि कुछ लोगों का आपने सम्मान किया, उनको प्रतिष्टा उनकी की, उनका सम्मान करके, उनको चावत तरफ आपने कहा, तो बाकी लोगों ने क्या काम नहीं किया, संग में तो सभी काम करते हैं, कोई कम करता है, को जादा करता है, पर संग किसी के काम को किसी के सामने छोटा बड़ा करके पेस नहीं कर सकता जो काम जो कर रहा है वो कर रहा है संग की निगाह में रहता है कि कौन ज़्यादा काम करता है तो उसको और ज़्यादा काम दिये जाते हैं जो काम नहीं करता काम चोर होता है संग उसको पचानता है पर कहता नहीं है कि य तोटा बड़ा किसी को नहीं कह सकता, कि तू लिखाई-पढ़ाई केँ काम करता है, तो तेरा काम अच्छा है और ऊपरशी और कोई आदमी और पर्षी को भी बिचाने काम करता है, तो उसका काम गंदा है, यह यहां किसी भी हलत में नहीं आता, इसलिए यहां प्रटी इस्थापित नहीं किया जाता, यहां किसी को प्रतिष्ठा नहीं दी जाती, यहां किसी भी हलत में किसी को इस्पेसल नहीं का जाता, अगर इस्पेसल किसी को कह देंगे, तो बाकी लोग ओर्डिनेरी हो जाएंगे, तो यहां है माला मंच और माला मंच यहां कभी नहीं लगेगा क्योंकि मंच जहां लगता है वहां उंचाई पर लगता है मंचा मैसा कुछ लोग उंचे पर बैठते हैं मंच का मतलब है कि कुछ लोग बाकी लोगों से विशिष्ट हैं इस पर सलें मुखें हैं कुछ ज्यादा तर अगर ध्यान दिया हो तो ये जो मंच सिस्टम है ये जो उपर बैठने का सिस्टम है ये सिस्टम सारा का सारा उन लोगों का सिस्टम है जिनके संधन चलते हैं जिनमें राजा चलता है जिनमें व्यक्तिवाद है क्योंकि राजा हमेंसा आपने ऊपर बैठा हुआ देखा हुआ उसके मंत्री उसी हिसाब से नीचे नीचे बैठते हैं तो यह जो ऊपर बैठने का सिस्टम है यह उंच नीज पैदा करता है और जो व्यक्ति जितने ऊपर बैठ जाते हैं वो नीचे वालों को सिर्फ यह मानते हैं कि इनको सिखाना है और हम सिखाने वाले हैं एक एहम और एक खराब हो जाता है और वो ऐसा तंज आता है जैसे मुर्दा अकड़ जाता है ठंड पे ऐसे अकड़ा-कड़ के वो बैठता है इसलिए मंच कभी नहीं लगता संगों के अंदर क्योंकि व्यक्ति बरावर होते हैं और सारे अच्छे होते हैं और जानकारी का जो लेवल है वो ध जो सहज ग्यान है, वो सहज ग्यान लगबग सब को मिल जाता है, जिसका समण संग में सबसे ज़्यादा जरूरत है और जो सबसे ज़्यादा जाना जाता है सहज ग्यान, यहां डिगरियों के ग्यान के आवशक्ता नहीं होती संग के अंदर, जो नैचरल ग्यान है, जो सहज ग बाठ देता है मंच वाले व्यक्ति अलग हो जाते हैं और जब मनच वाले लोग होते हैं और जब बहुत जादा नुकसान सोसाइटी को हुए है और इतने ज्यादा नुकसान हुए है society को कि हमारिया जो अधिकार है वो गर्त में जा चुके हैं इसलिए संग के अंदर मंच ना पहले थी और ना भे ना मंच कभी लगेगा साय लोग नीचे ही बैठेंगे बरावर बैठेंगे और जिसको जो कहना है वो कहेंगे एक संग आसन जरूर होता है संग आसन का मतलब है कि जहां पर संग को कोई बात कहनी हो और कोई व्यक्ति महां जाकर बैठ कर तो वो आसन नीच में पढ़ा रहता है उस पे बैठे उस पे बात करे उस पे बोले और जब वो बोलके अपना संबोधन करके जाए नीचे जागे बैठ जाए जिसको दूसरा ना हो फिर वो संग आसन पर बैठे तो संग आसन कोई बाद में सिंग आसन करने लगे क्योंकि समरा कहीं चेंज, कहीं एक फुट, कहीं दो फुट उसको बनाया जा सकता है और वो परव्परा, जो हमारी चंदोसी की मिटइंग थी महासर संग हसन की पूरी पूरी आरम हो गए है. और जो चौथा चीज है, वो है हमारी माला. माला का जो कल्चर है, वो कल्चर हमारा नहीं है, माला जो हमारी जो माता बहने थी, वो सरंगार के रूप में अपने गले में या अपने बालों में डाला करती थी, सफेद फूलों की बना के, क्योंकि पहले जो इस्तरिया थी, उनके सरंगार के लिए नैचरल चीज़ा हुआ क खूलों का गजर लगा लीया सर में बाहन लिया या माला पहली क्योंकि पहले कपड़ा सब के रादन आदमी नर लएँ हो सब की धूती ऑ South Solar संगार का सबसे अध माला होती थी और माला बनाती दोड़ती ही और पर नरों का जो माला डालने का जो सिस्टं है वो सिस्टं हमारा नहीं है। लोगों का है जो वैक्ति को प्रधार और वैक्ति को प्रमुख करते हैं। और भीड में ये बात पता चले के काउन व य। बनाया है और ये व्यक्ति व्यक्तिवाद में उपर है। इसलिए संग में कभी भी माला डालने का चलन या माला का जिक्र या माला का कोई बात मिलती नहीं। बुद्ध की स्ट्याचूपे कोई माला बुद्ध के गले में कोई माला नहीं मिलती क्योंकि अगर माला इतना प्राधान हमारे यहां होता तो सबसे ज्यादा माला बुद्ध के गले में पाए जाती पर बुद्ध के गले में एक माला नहीं मिलती ना किसी फोटो में ना किसी जितना भी होटा है वो बुद्द के विकुो और बुद्ध के आगे समर्पित कर देता है धेल लागा देता है जब कि वो राजा को लेकर जाने वाला हुला जब राजा को यह बात पता चलती है कि इससने आज सारे फूल मेरे जो मेरे घराने थे वो बुद्ध के चर्णों में और बुद्ध के भिकू संग के चर्णों में डाल दिये हैं तो राजा उसको बड़ी साबा से देता है और उस दिन उसको दुगना दाम देता है ऐसी एक कहानी आती है तो उससे पता चलता है कि फूल जो डाले थे वो बुद्ध के और बुद्ध के अनुए यह जो जितने भी कुछ थे उनके चड़नों में डाले थे कहीं कोई माला उनके गले में नहीं परूँ तो माला जो होती है वो व्यक्तिवाद का प्रतिक होती है यह बिमारी इसकदर हमारे समाज में हैं कि लोग अपने पैसों की माल होते हैं उतने बड़े वो होते हैं और वो माला नहीं उतारते जब तक जब तक वो अपनी गाड़ी में बापस ना जाएं और माला उतार कर वो गाड़ी में आगे सजा देते हैं पीछे सजा सजाते हैं ताकि गाड़ी जहां तक जाए वहां तक लोगों को पता चले कि हमारा नेता कितना बड़ा है देखो उसकी फूलों से गाड़िया बढ़ी पड़ी हैं कुछ डैसबोर्ट पर डाल देते हैं कुछ टांग देते हैं और माला अगर नहीं हो कहीं या बेकार माला हो तो नेता जी डाटते हैं कि तुम क पहले भी संग के अंदर कभी माला नहीं हुई और अभी भी संग के अंदर कोई माला सथकार या माला नहीं हो तो क्योंकि व्यक्ति का जो सम्मान होता है वो उसके कारे से होता है जो लोग उसको याद रखते हैं जो बाद में व्यक्ति की सखल भूल जाते हैं व्यक्ति का प 45 साल तक लगाता नंगे पै दोड़ कर और लोगों को सिखाते थे पढ़ाते थे और एक करांद की उन्हों ने खड़ी कर दी बुद्ध का चेहरा किसी को याद नहीं तो कि जो चेहरे बने हैं वो बाद में कालपनिक है और जूटे बने हैं बुद्ध एक्शुल काले थे गोर अलवियों जो मुहमद साव हैं कि मुहमद मुस्तिफा हैं उन्हों ने इतना काम किया उनके बाद के अनुए आयूने उनकी सब्सक्राइब कर दी इसलिए उनका फोटो नहीं बनाते क्योंकि फोटो से वेक्टी बाद आ जाता है और काम पीछे रह जाता है इसलिए महमम्ह सामने काम किया ई सिर्क वो काम गिना जाता है, उनका चेहरा-मौरा या उनकी चीजले उनकी सारी खतम कर दी गए, ताकि लोग वैक्तिवाद में पूजा बाद में ना जीए. इसलिए जितने भी लोग हैं संघ के अंदर जो पूराने हुए हैं और जो अब तक हुए है और जो आगे भी होंगे उनका कहीं चेहरा वेरा नहीं डपेगा कोई अगर यह सोचता हो कि मैंने बहुत बड़ी वावा करें यह सब बेकार की चीज़ है संग के अंदर यह नहीं होता है संग तो पोस्टर वाजी फोटो वाजी और क्या उते नाम की वाजी आपने देखा होगा जगे जगे राजनिक पार्टियों में लोग अपने फोटो के साथ फोटो लगा के खुब घूंते हैं पर संग के अंदर नहीं होता संग के अंदर अगर किसी का फोटो जा रहा है तो जाए उससे फरक नहीं पड़ता और किसी का नहीं जा रहा है तो ना जाए उससे फरक नहीं पड़ता क्योंगी संग में तो घोलना होता है अपने आपको अपना पूरा जीवन संग में घोलना होगा ज के बदले कुछ ना लेने को त्यार हैं तो सफलता आपके संग के दरवाजे पर है और अगर आप यह सोचते हैं कि मेरा यहां मान हो समान हो मन्च हो माला हो नाम हो पोजिशन हो मैंने तना काम किया मेरी इस्तुति हो मेरा नाम ने लिया मेरा गाम ने लिया मेरी बात नहीं की य यहां तो दस भीस लोग हैं जिनके चेहरें हमारा आया नहीं, यह यह नहीं आया, वो नहीं आया, तो आप कितनी भी महरत कर लेना, परणाम नहीं आने वाले, परणाम इसलिए नहीं आने वाले हैं, क्योंकि संग की यह सर्थ होती है, कि जो संग में अपने आपको घुलेगा विले करेगा, उसके दरवाजे पर सफलता संग ले के आता है, और जो व्यक्ति यह सोचता है, कि मेरा नाम, मेरा पद, मेरे मंच, मेरा मला, मेरी पतिष्टा, मेरा मान, मेरा सम्मान, मेरा लाब, मेरा हानी, मेरा यस, मेरा अप यस, और मेरा यहां करसंसा, और मेरी यहां नि तबी आएंगे पहले भी तबी आये थे जब पचासो हजारों आदमियों ने अपने आपको इसमें घोल दिया उनका नाम भी जानता कोई कितने दोग थे बुद्ध के साथ में पचास जार बताते हैं कहां नाम है क्या दो चार नाम है वो भी कुछ जूटे कुछ सच्चे वो बुद्ध के संग में जितने भी आये यह बुद्ध की पहली कंडिशन थी के जो आएंगे वो सब समड़ हो जाएंगे ब्रहमन नहीं रह सकता इसलिए कोई बुद्ध के अगर संग में आया और आने के बाद भी ब्रहमन है तो वो बुद्ध का सश्य नहीं हुआ वो भिक्क सभान एक वर्ग में आता है एक वर्ण में आता है और बुद्ध के हां सारे के सारे समन हैं वो जो सभू बुला करतेट है समन को जो बुद्ध को बुद्ध को करने वाले ब्रहमन नहीं कूं संक के अंदर एक भी ब्रहामन नहीं था क्योंकि अगर ब्रहामन होगा तो भिक्कु नहीं हो सकता क्योंकि भिक्कु को तो सब्ची छोड़ क्या नहीं पड़ती है इसलिए इसको बिल्कुल किलियर कर लें और ये बात बिल्कुल हंडेट परचेंट सच है आप इसको किसी भी क कर सकते हैं और कर सकते हैं जो ब्राह्मन वह भिक्कु नहीं होता है इसलिए कोई अगर पहले ब्रह्मन रहा हो और वो आएगा तो समण बन जाएगा बुद्ध उसको समण बनाते थे तब गांकता था यह लीवारीग कवर इत涹 बाते हैं इसलिए समण संग बहुत तीशे दोड़ रहा है और बहुत तीशे चल रहा है जिसके मन में संसे है जिसके मन में डाउट है जिसको पद पोष्ट माला जिसको यह जो सॉल पहनी के आदत है जिसको तोबी पहनी के आदत है जिसको माला पहनी के आदत है जिसको यह जो भगवान बुद् तो अपनी जिंद्गी देनी है मिलेगा यहां कुछ नहीं जो मिलेगा संग को मिलेगा संग से जो लोटके आएगा वो सब को मिलेगा यह बात पूरी तरह से क्लियर है इसलिए जो हमारा पांचवा गोल्डन नियम है क्योंकि चार पहले होगे पांचवा यह है मंच माला पद पतिष्टा समण संग में कभी भी नहीं ना पहले कभी थीं और ना अब होएं और ना बाद में कभी होंगी अच्छी तरह से सोच लें अच्छी तरह से बचाल लें क्योंकि बहुत साई लोग हैं यहां सोचते हैं मंच माला पत पतिष्टा यहां मिलेगी नाम मिलेगा हमार में उनको कश्ट होता है और उनको कश्ट क्या होता है संग को भी कश्ट होता है क्योंकि जो लोग ऐसे आते हैं बाद में फिर वो जाते हैं छोड़ छोड़ कर तो उससे क्या होता है कि वो अपनी कमी तो सुकार करते नहीं वो ये तो कमी नहीं सुकार करते हैं कि हमको मंच माल होते हैं या जो नेने आये होते हैं वो थोड़े से बिचारे क्या वो ते मिस्गाइड हो जाते हैं उनकी समझ में नहीं आता कि है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है और कई वार यहां लोग लड़ भी जाते हैं तो उनको बड़ा जीव सा लगता है उससे संग का नुकसान हो धन्यवाद संगं नमामी आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या पर्मिसर लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेने गच्छामूँ संगं सरनम गच्छामूँ तू तियंपी बुद्धं सरनम गच्छामूँ तू तियंपी बुद्धं सरनम गच्छामूँ तू तियंपी धममर सरनम गच्छामूँ भूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छादी, भूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छादी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छादी, ततियं पी धम्मं सर्णं गच्छामी ततियं पी धम्मं सर्णं गच्छामी ततियं पी धम्मं सर्णं गच्छामी साथ। साथ। साथ।